यूरोपियन यूनियन पिछले एक साल से रूस से होने वाले तेल वैपार पर आकुंश लगाने की कोशिश कर रहा है ऐसे में सफल रहने पर अब उसने भारत पर निशाना साधा है यू के विदेश नितिक के सर्वोच प्रती निधी जोसिफ बोरेल ने कहा था कि यू को मालूम है कि भारते रिफाइनरीज भारी मातरा में रूस से कच्चा तेल खरीद रही है फिर इसे प्रोसिस करके यूरोप को बेच रही है इस पर यू को कड़ा कदम उठाने की जरूरत है इसके बाद जैशंकर ने बोरेल को EU काउंसिल के नियम खासत और पर 833-2014 की याद दिलाई इस नियम के तहट यह सपर्स्ट है कि रूस से आने वाला कच्चा तेल अगर किसी तीसरे देश में प्रोसिस से गुजड़ता है तो फिर उसे रूसी तेल नहीं समझा जाएगा हला कि एक बार फिर EU ने वही राग लापा इसे से पहले बीज़े शंकर ने रूस से भारत के आयात का बचाफ किया था जबकि यूटरेन में सेने कारवाई के मद्दे नजर रूस के साथ अपने वेपार को कम करने के लिए नई दिली पर दवाब डालने के लिए अप्रतेक्ष रूप से पस्चिम की अलोचना की थी कि यस व्यास ब्रच प्रॉज प्ले प्ले चाल को चे लाच प्टब अच्छ टॉज अंत प्लेज इसंग कि निट्व इस ब्लाड आज कुछ था कुछ ए जुल चाल कि उंडने हैं